फाइनली गाइस इंडिया में Samsung Galaxy A55 5G smartphone के लिए एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट है, वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और ये कोई नॉर्मल अपडेट नहीं है। इसके अंदर आपको गैलेक्सी एआई के फीचर है ना, वो यहाँ पर मिलते हैं, जैसे कि सर्किल टू सर्च फीचर। तो आगे हम लोग बात करने वाले हैं कौन सा ये फीचर है, कैसे आप लोग इसको एक्टिवेट कर सकते हो और आपको कौन कौन से एक्स्ट्रा फीचर है वो यहाँ पर मिलते हैं। तो आप लोग वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आगे मैं आपको one U I seven Android fifteen का अपडेट है उसके बारे में भी बताने वाला हूं। अभी बात करते हैं इस अपडेट के बारे में जो कि आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मिलते हैं। इसके अंदर आपको गैलेक्सी एआई का एक काफी स्पेशल फीचर मिलता है जिसका नेम है सर्किल टू सर्च। इस फीचर के बारे में आपने पहले भी सुना होगा। ये वाला फीचर आपको सैमसंग की जो फ्लैगशिप सीरीज है उसके लिए पहले ही देखने को मिल चुका है। अपडेट की टोटल साइज है वो आपको मिलती है 852.32 MB और one U I six point one update के ऊपर ही आप लोगों को ये वाला अपडेट है वो यहाँ पर मिलता है। तो सिंपली आपको सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है और आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा। नीचे आपको नेविगेशन गेस्चर बार का जो ऑप्शन है उसके अंदर आ जाना है। उसके बाद में आपको एक नया ऑप्शन मिल जाएगा जिसका नेम है सर्किल टू सर्च। तो सिंपली इस ऑप्शन को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में होगा ये कि जो सर्किल टू सर्च वाला फीचर है ना वो आपके फोन के अंदर एक्टिवेट हो जाएगा। अभी इस फीचर को हम लोग ट्राई कर से ट्राई करते हैं किसी भी एक यहाँ पर इमेज के ऊपर। तो मान लो जैसे कि गाइस हम लोगों को इनके बारे में जानना है कौन यहाँ पर ये पर्सन है, तो सिंपली आपको ये होम का बटन है उस पर प्रेस करके रखना है। अभी आप लोग देख सकते हो गैलेक्सी एआई का जो इंटरफेस है वो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मिलेगा। अभी आपको वीडियो के अंदर तो आपको इतनी अच्छी तरीके से समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन सच में इसका इंटरफेस है ना वो दिखने में काफी सही लगता है। अब आपको जिसके बारे में भी जानना है ना, सिंपली आपको उस इमेज के अराउंड एक सर्किल है वो ड्रॉ कर देना है और उस पर्सन के रिगार्डिंग जितने भी इंफॉर्मेशन गूगल पे अवेलेबल है सारी ही आपको मिल जाएगी। प्लस उस इमेज के जो रिलेटेड सिमिलर इमेज है ना उनके भी आपको यहाँ पर ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएंगे। एक और आपको काफी कमाल का फीचर मिलता है, जैसे कि ये जितने भी जो तीन लाइन है ना वो हिंदी के अंदर है, तो आप लोग इसको इंग्लिश के अंदर कन्वर्ट कर पाओगे। होम बटन पे आपको प्रेस करके रखना है, ये जो आपको ट्रांसलेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना है। तो अभी जैसे कि हमने अरेबिक का वो सर्च करके रखा है, इसकी जगह मान लो हमने इंग्लिश है उसको अप्लाई कर देते हैं, तो उसके बाद में जितनी भी जो टेक्स्ट है ना वो आप लोग इंग्लिश के अंदर कन्वर्ट कर पाओगे। अब आप लोग देख सकते हो ये चीज़ है ना वो इंग्लिश के अंदर कन्वर्ट हो चुकी है और हिंदी से ये जो चीज़ है ना वो यहाँ पर ट्रांसलेट हुई है और ऊपर की जो तीन लाइन है वो भी यहाँ पर ट्रांसलेट हो चुकी है। तो आप लोग समझ गए होंगे कैसे ये वाला जो फीचर है ना वो यहाँ पर कर, वर्क करता है। बाकी इस अपडेट के अलावा आपको अगस्त मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल का जो अपडेट है वो भी इसी अपडेट के साथ में देखने को मिलता है। अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में फोन की परफॉर्मेंस है वो आपको थोड़ी इंप्रूव देखने को मिलेगी। फोन को यहाँ पर ऑप्टिमाइज भी किया गया है सैमसंग की तरफ से, तो जरूर से आपको इस अपडेट को अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। और अब बात करते हैं one U I seven Android fifteen के अपडेट के बारे में। ये जो अपडेट है वो इंडिया में आपको सबसे पहले एस ट्वेंटी फोर सीरीज के लिए मिलेगा अक्टूबर मंथ के अंदर। बाकी बात करो इस डिवाइस के लिए अपडेट कब तक आएगा A55 5G smartphone के लिए, तो आपको वेट करना है दिसंबर मंथ का। दिसंबर मंथ के अंदर काफी ज्यादा चांसेस है कि आपको वन you आई सेवन का जो अपडेट है वो यहाँ पर मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ये सभी जो आइकन्स है ना one U I seven update के, वो आप लोग अपने फोन के अंदर भी इंस्टॉल कर पाओगे। आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन पे लिंक मिल जाएगी, कंप्लीट वॉच कर लेना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।